How to fix Samsung M21 Face Unlock Not Working Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि face unlock not working problem आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। कई बार दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होता है, हम जो फेस ऐड करते हैं, ठीक है, वो दोस्तों काम करना बंद हो जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम अपने फेस की मदद से मोबाइल को अनलॉक करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हो पाते, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है, फेस अनलॉक जो है काम नहीं कर रहा है, फेस अनलॉक के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। जो भी दोस्तों मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा उसको फॉलो कीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सॉल्यूशन के साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको कुछ रीजन्स यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है, जो कि दोस्तों आपको पता चलेगा कि किस वजह से यहाँ पे काम नहीं करते आपका फेस लॉक। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फेस अनलॉक का जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों इस वजह से भी होते हैं कि अगर आप अपने फेस पे कोई भी एसेसरीज़ लगा के रखते हैं, जैसे कि हेडफोन मान लीजिए या फिर गॉगल्स, मास्क, ठीक है, ऐसा कुछ आप अपने फेस पे लगा रखें तो दोस्तों उसके वजह से भी कई बार फेस अनलॉक काम नहीं करते। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और आपका जो फ्रंट कैमरा है वो क्लियर होना चाहिए, <clears throat> तभी दोस्तों आपके जो फेस अनलॉक है वो अच्छे से काम करेगा, ठीक है। अगर दोस्तों फेस में कोई भी एसेसरीज नहीं है, कि फ्रंट कैमरा दोस्तों बिल्कुल साफ़ है, ठीक है, फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मोबाइल को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों एक बार दोबारा से चेक करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो आप अपने डिवाइस के जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसको ओपन करें। यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली फाइंड आउट करना है बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी। तो उसमें जाके दोस्तों आपका जो फेस रिकॉग्नाइजेशन आपने ऐड किया है, फेस रजिस्टर्ड, ठीक है, अपना मोबाइल पासवर्ड यहाँ पर आपको देना है और उसके बाद <clears throat> ये इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, रिमूव फेस डाटा पर क्लिक करना है, ठीक है, और रिमूव कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ यहाँ पे क्लिक करना है ऐप्स पर। ऐप्स पर जाने के बाद दोस्तों आपको फाइंड आउट करना है कैमरा ऑप्शन, ठीक है, कैमरा ऑप्शन उसमें जाइए, क्योंकि दोस्तों आपका जो फ्रंट कैमरा है उसी से डिटेक्ट करते हैं आपका फेस। तो आपको स्टोरेज पर जाना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है और बैक करके सारे परमिशंस अलाउ कर देना है, ठीक है। सारे परमिशन आपको अलाउ करना है। सारे परमिशन अलाउ करने के बाद दोस्तों आप सिंपली यहाँ पे बैक कीजिएगा, ठीक है, बैक कीजिएगा और आप जाइए जनरल मैनेजमेंट पे। इसके बाद क्लिक कीजिए रीसेट ऑप्शन पे और रीसेट ऑल सेटिंग पर जाके रीसेट सेटिंग पर दबा दीजिए और अपना मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए। इससे सारे सेटिंग रीसेट हो जाएगा, सारे सेटिंग रीसेट होगा। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करें एंड आपको दोबारा से बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी पर जाना है, मोबाइल पैटर्न वगैरह सेट कर लेना है, ठीक है। अगर पासवर्ड नहीं है मोबाइल पे तो पासवर्ड ऐड करना है। उसके बाद फेस रिकॉग्नाइजेशन की तरफ जाइए, मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए और फेस रिकॉग्नाइजेशन आपको ऐड करना है। यहाँ पे दोस्तों आप मोर अबाउट फेस रिकॉग्नाइजेशन पे क्लिक करके भी चेकआउट कर सकते हैं कैसे काम करते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि डू यू वेयर ग्लासेस, ठीक है, यानी कि दोस्तों अगर आप ग्लासेस पहनते हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर ग्लासेस को उतार के ही अपने फेस को रिकॉग्नाइज़ कीजिएगा, ठीक है, वरना नहीं होगा रिकॉग्नाइज़। तो आपको यहाँ पे अपना जो ग्लासेस है फेस में कुछ भी एसेसरीज नहीं रखना है, मास्क या फिर कोई भी ग्लासेस, ठीक है, तो वो सब दोस्तों आपको रिमूव कर देना है। उसके बाद आप दोस्तों हेडफोन पहन रहे हैं तो भी आप हेडफोन को भी जो है रिमूव करके फेस को रजिस्टर कीजिए। और यहाँ पे दोस्तों अगर आप बाय एनी चांस ग्लासेस पहनते हैं या फिर सन ग्लासेस पहनते हैं तो आप यहाँ पे दोस्तों येस करके कंटिन्यू करके अपना फेस को रिकॉग्नाइज करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है, सॉफ्टवेयर को अपडेट करें तो इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम दोबारा से नहीं होगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट दोस्तों बहुत ही अच्छा ऑप्शन है फिक्स करने का ये प्रॉब्लम को, तो सॉफ्टवेयर को अपडेट ज़रूर से कर देना। तो इस तरीके से आपका face unlock not working problem solve होगा। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.